नमस्कार, Competition Community के मेंस टेस्ट सीरीज के गाइडेंस वीडियोस में मैं पुखराज आप सभी का करता हूं स्वागत। आप सभी को पता है कि मैं छत्तीसगढ़ जीएस का सब्जेक्ट पढ़ाता हूं और छत्तीसगढ़ जनरल स्टडीज़ के जितने भी पार्ट्स हैं उन सभी के लिए गाइडेंस वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आऊँगा, ताकि मेंस जो है उसके लिए आप एक बेहतर रणनीति तैयार कर सकें और साथ ही मेंस में अच्छे से अच्छे नंबर लेकर आ सकें। क्लियर है? तो ये जो मेरा वीडियो है बेसिकली इसमें हम पेपर नंबर तीन का जो भाग तीन है, पार्ट थ्री, जिसमें है chhattisgarh ka itihas, इस सेक्शन को थोड़ा सा डिकोड करके देखेंगे। इस वीडियो में सबसे पहले समझेंगे कि छत्तीसगढ़ का जो इतिहास है उसका सिलेबस क्या है। सिलेबस के बाद हम देखेंगे कि ये जो पेपर नंबर थ्री का पार्ट थ्री है chhattisgarh ka itihas, इसका पैटर्न क्या है। पैटर्न के बाद हम देखेंगे कि पिछले तीन वर्ष जो हैं उसमें छत्तीसगढ़ के इतिहास के किस किस सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चंस आए हैं, और उसके बाद हम देखेंगे कि छत्तीसगढ़ के इतिहास का जो सेक्शन है उसमें हम नंबर्स को मैक्सिमाइज किस तरीके से कर सकते हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट करे अपन क्या करते हैं, तो सीधा पहुंच जाते हैं सिलेबस पर। चलिए अब सिलेबस को थोड़ा सा मैं पढ़ता हूं, आप लोग अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। पहला जो हिस्सा है वो है प्राग ऐतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक एज का। क्लियर है? हर सेक्शन के साथ मैं इसका इंपॉर्टेंस भी बताता जाऊंगा। क्लियर है? तो प्राग ऐतिहासिक काल जो है गत तीन वर्षों के, मतलब लास्ट थ्री इयर्स के पेपर्स को देखने के बाद इसका इंपॉर्टेंस मेरे हिसाब से थोड़ा कम है मेंस में। मैं इंपॉर्टेंस तीन शब्दों में बताऊंगा। एल मतलब लेस, एम मतलब मीडियम और एच मतलब हाई, या एल से लो भी कह सकते हैं। तो इसका इंपॉर्टेंस एल है, थोड़ा सा लो है। फिर chhattisgarh ka itihas वैदिक काल से लेके गुप्त काल तक, क्लियर है? तो historicity of Chhattisgarh from Vedic to Gupta period, ये इंग्लिश में है। अब एक चीज फिर से समझिएगा, कुछ लोगों को लगेगा अरे सर मैं तो इसमें से क्वेश्चन देखा हूं, इसमें से आता है, तो मैं आप लोगों से बिल्कुल सहमत हूं, जरूर आता है, लेकिन मैंने यहां पर तीन वर्षों को बेस रखा है। जो दो हज़ार इक्कीस का मेंस हुआ, इक्कीस में नहीं इक्कीस का, फिर दो हज़ार बीस का जो मेंस था और दो हज़ार उन्नीस का जो मेंस था। तो ये जो मेरा एनालिसिस है स्ट्रिक्टली ये तीन इयर्स के बेस पर है, क्योंकि मेरे हिसाब से रीसेंट ट्रेंड को अगर देखेंगे तो हमारे लिए ज़्यादा फायदेमंद है। दस साल पहले कैसे क्वेश्चंस आते थे इसको देखेंगे तो कोई विशेष फ़ायदा मेरे हिसाब से नहीं होने वाला है।
तो रीसेंट ट्रेंड को देखेंगे तो वैदिक से लेके गुप्त काल तक का जो इतिहास है मेंस में ये भी लो इंपॉर्टेंस का है। क्लियर है ये? ठीक है। अब इसके बाद आ जाते हैं छत्तीसगढ़ में कुछ प्रमुख राजवंश, राजर्षि तुल्यकुल, नल, शरभपुरी, पांडु, सोमवंशी इत्यादि। तो ऐसे मेजर डायनेस्टीज, राजर्षि तुल्य dynasty, Nal dynasty, Sharabhapuri, Pandu, Som dynasty, ये सब कुछ डायनेस्टीज हैं। क्लियर है? इन सभी को आपको पता होगा कि हम लोग छत्तीसगढ़ के इतिहास में क्षेत्रीय राजवंश या रीजनल डायनेस्टीज के नाम से पढ़ते हैं। समझ में आया? तो ये जो रीजनल डायनेस्टीज वाला सेक्शन है ना छत्तीसगढ़ के हिस्ट्री का, इसका इंपॉर्टेंस जो है पिछले तीन वर्षों में काफी हाई रहा है। तो पिछले तीन वर्षों में ये जो क्षेत्रीय राजवंश वाला जो सेक्शन है, इसमें से लगातार मैंने देखा है कि क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे ही जाते हैं। तो ये जो सेक्शन है ये हाई इंपॉर्टेंस का सेक्शन है। तो क्षेत्रीय राजवंश, रीजनल डायनेस्टीज, हाई इंपॉर्टेंस का सेक्शन है। इसके बाद कलचुरी डायनेस्टी और उनका एडमिनिस्ट्रेशन, कलचुरी वंश और उनका प्रशासन, इससे भी लगातार तीन वर्षों वर्षों से अच्छे खासे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अच्छे खासे मतलब पच्चीस तीस ठो नहीं आ जाता है जी, अच्छे खासे मतलब आ रहे हैं, रिपीटेटिवली आ रहे हैं। तो ये भी हाई इंपॉर्टेंस का टॉपिक है। सेम देखा जाए तो मराठों के अधीन छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ अंडर मराठास, ये जो सेक्शन है ये भी कैसा है, तो हाई इंपॉर्टेंस का। तो अभी तक क्या देखा है, छत्तीसगढ़ का जो प्राचीन इतिहास है उसमें प्राग ऐतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक एज जो है, इसके अलावा छत्तीसगढ़ के इतिहास में वैदिक से लेके गुप्त काल तक का जो समय है, वैदिक एज से गुप्तन पीरियड तक, ये थोड़ा सा लो इंपॉर्टेंस का है। रीजनल डायनेस्टी, क्षेत्रीय राजवंश जितने हैं ये हाई इंपॉर्टेंस है, कलचुरी हाई इंपॉर्टेंस है, मराठा हाई इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा एक जो है यहाँ प्रॉपरली लिखा नहीं रहता, वो है क्या, बस्तर का इतिहास। तो बस्तर के इतिहास से भी लगातार मैंने क्वेश्चंस देखे हैं। हिस्ट्री ऑफ बस्तर लिख देते हैं। तो ये जो हिस्ट्री ऑफ बस्तर है ना, इसका इंपॉर्टेंस लेवल देखूं तो ये मीडियम से हाई इंपॉर्टेंस है। इसमें से क्वेश्चन जो है रेगुलरली देखने को मिलते हैं, बट इतने ज़्यादा नहीं जितने कि क्षेत्रीय राजवंश या कलचुरियों से देखने को मिले हैं, लेकिन हाँ देखने को मिले हैं। अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, बचा हुआ जो हिस्सा है ना उसको मैं मानता हूँ छत्तीसगढ़ का फ्रीडम मूवमेंट या स्वतंत्रता आंदोलन। मतलब ब्रिटिशर्स के बाद से, मराठों के बाद से सीधा जहां ब्रिटिश लोगों के हाथ में आया उसको स्वतंत्रता आंदोलन मान लीजिए पूरा का पूरा। इसका इंपॉर्टेंस जो है वो वेरी हाई है।
तो इसका इंपॉर्टेंस क्या है? वेरी हाई। तो हमने कितने हिस्सों में बांटा? तो सबसे पहले एक था प्रागैतिहासिक काल, लो इंपॉर्टेंस है। वैदिक से Gupta, low importance. Regional dynasty, क्षेत्रीय राजवंश, high. Maratha high, Kalachuri high, Bastar medium to high. और जितना मॉडर्न बच गया मराठों से आगे पूरे छत्तीसगढ़ के आज़ाद होते तक, इसका इंपॉर्टेंस कैसा है? वेरी हाई। क्लियर है? तो ये तो हमने क्या किया, थोड़ा सा डिकोड कर लिया किसे, सिलेबस को। अब देखते हैं कि ये जो पेपर थ्री का पार्ट नंबर थ्री है, chhattisgarh ka itihas या हिस्ट्री ऑफ छत्तीसगढ़, ये आता कितने मार्क्स का है? सेवेंटी फाइव मार्क्स का। ठीक है, अब इसमें कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन हमको दिखेंगे, तो देखिएगा हमें एक क्वेश्चन दिखेगा जो दो नंबर का होगा। एक मतलब संख्या क्वांटिटी में वन नहीं बोल रहा हूं, मतलब ऐसा ग्रुप दिखेगा जिसमें क्वेश्चंस दो नंबर के होंगे। उसके बाद क्वेश्चंस दिखेंगे जो चार नंबर के होंगे, फिर क्वेश्चन दिखेंगे जो कि आठ नंबर या एट मार्क्स के होंगे, फिर फिफ्टीन के होंगे। क्लियर है? तो मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे क्वेश्चन जो दो नंबर के, फिर चार नंबर के, फिर आठ नंबर के, फिर पंद्रह नंबर के। अब क्वेश्चंस की संख्या, नंबर्स कितना, तो देखिएगा दो नंबर के कितने क्वेश्चन मिलेंगे? आठ, और सभी को बनाना क्या होगा? नेसेसरी, जरूरी, कंपलसरी। आपको क्या करना है, कुछ छोड़ के नहीं आना है, पूरा बनाना है। अब वो आपका मन है भाई, छोड़ दोगे तो, लेकिन आयोग यही कहता है कि आपको सारे अटेम्प्ट करने हैं, आपके पास कोई चॉइस नहीं है। चार नंबर जो है उसमें पांच क्वेश्चन मिलेंगे। वंस अगेन आपके पास कोई भी इसमें क्या नहीं रहने वाला है, चॉइस नहीं रहने वाला है। क्लियर है? तो दो नंबर के कितने क्वेश्चन हो गए? आठ। चार नंबर के हो गए पांच, फाइव। आठ नंबर के कितने क्वेश्चन होंगे? तो तीन होने वाले हैं, थ्री। अब बेसिकली क्या है, आठ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें भी कोई चॉइस नहीं रहेगा। पंद्रह नंबर का जो क्वेश्चन होगा इसमें आपके पास चॉइस रहेगा, आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे, दोनों में से आपको कोई एक बनाना है। समझ में आया कि नहीं आया? तो टू मार्कर के एट क्वेश्चंस, फोर मार्कर के फाइव क्वेश्चंस, एट मार्कर के थ्री क्वेश्चंस। ये जो पूरा का पूरा two marker, four marker, eight marker का ग्रुप है, इसमें आपको चॉइस नहीं है। फिर फिफ्टीन मार्कर जो क्वेश्चंस हैं इसमें दो क्वेश्चन होंगे जिसमें से एक बनाना है इस पार्ट थ्री में से, मतलब इसमें आपको क्या मिलने वाला है, चॉइस मिलने वाला है। अब इन सभी सेक्शंस में नंबर देख लेते हैं भाई। तो दो नंबर के आठ क्वेश्चन, तो कुल कितने हो गए, सोलह नंबर। चार नंबर के पांच क्वेश्चन, कुल कितने हो गए, चार पंचे बीस, फोर फाइव ट्वेंटी। आठ के तीन, आठ तिया चौबीस, और पंद्रह का एक, पंद्रह एकम पंद्रह। आप जोड़ लीजिए सेवेंटी फाइव आ जाएगा। क्लियर है ये? तो सेवेंटी फाइव मार्क्स का ये हो गया पार्ट थ्री, पेपर नंबर थ्री का।
यही मार्क्स के बाद अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन देखूं वर्ड लिमिट के अनुसार, तो देखिएगा अगर टू मार्कर क्वेश्चन है तो आपको शब्द सीमा वर्ड लिमिट जो है वो थर्टी मिलेगी। सामान्य तौर पर कह सकते हैं लाइन चार, ये ऑन एन एवरेज बता रहा हूं, कई बार ऐसा हुआ है कि अलग-अलग वर्षों में लाइंस की जो संख्या है, लाइंस के जो नंबर्स हैं वो कम ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है। तो दो नंबर के कितने क्वेश्चन, सॉरी दो नंबर का कितना वर्ड लिमिट थर्टी, लाइन कितना मिलेगा चार। चार नंबर का अगर क्वेश्चन है तो वर्ड लिमिट कितना है सिक्सटी है, लाइन आप मान के चलिए लगभग छह मिलेंगे, ठीक है। आठ की अगर मैं बात करूं तो एट मार्कर अगर क्वेश्चन है तो वर्ड लिमिट हंड्रेड है और ये जो हंड्रेड वर्ड्स है उसके लिए लाइन कितनी रहेगी तो दस, ठीक। पंद्रह की अगर मैं बात करूं तो वर्ड लिमिट इसमें रहेगा वन सेवेंटी फाइव, मोटा मोटा आप मान के चलो बीस, कई बार तो पच्चीस लाइन भी मिला है, कई बार पच्चीस लाइन भी मिला है। क्लियर है ये तो मोटा मोटा। तो ये जो मैं नंबर ऑफ लाइंस बता रहा हूं ये ऑन एन एवरेज है, इस संख्या में बदलाव हो सकता है। क्लियर है ये बात। तो अगर टू मार्कर क्वेश्चन है तो थर्टी वर्ड्स, फोर मार्कर क्वेश्चन है तो सिक्सटी, एट मार्कर है तो हंड्रेड और फिफ्टीन मार्कर है तो एक सौ पचहत्तर शब्द या वन सेवेंटी फाइव वर्ड्स। लाइन चार, छः, दस और बीस ऑन एन एवरेज आप मान के चलिए इतनी स्पेस जो है आपको वो मिलने वाली है। इसी बार ज़्यादा मिल गया था बड़े क्वेश्चंस में, लेकिन आप समझिए स्पेस कितना भी मिले वर्ड लिमिट तो उतना ही है ना, मैक्सिमम एक सौ पचहत्तर, वर्ड लिमिट थोड़ी बढ़ा है, तो नंबर ऑफ लाइंस ज़्यादा मिलेगा तो हम लोग ज़्यादा लिख लेंगे करके आपको परेशान नहीं होना है और ऐसा उटपुटांग टाइप का स्ट्रैटेजिक नहीं बना लेना है कि ज़्यादा जगह है फुल लिख के वो एक नंबर बिक्कट नंबर मिली हम मतलब करके, ऐसा नहीं है भैया, वर्ड लिमिट है तो वर्ड लिमिट उतना अच्छा है, ठीक है। तो उसमें बस ये है कि मैप आपको बड़ा बना सकते हो, कोई चार्ट वार्ट बना सकते हो तो बड़ा बना सकते हो बस, ठीक है, वर्ड लिमिट तो उतना ही है। अब बेसिकली मैंने क्या किया, मैंने ना तीन ईयर के मेंस जो है ना उसके पेपर को थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश की ताकि आप लोग को पता चले कि कौन-कौन से ऐसे सेक्शंस हैं जहां पर हम लोग का कमांड जो है वो बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। तो देखिए प्राग ऐतिहासिक काल, ये एक मात्रा आना चाहिए ना, प्राग ऐतिहासिक हो गया। तो प्राग ऐतिहासिक काल जो है प्री हिस्टोरिक एज, वहां से लेके गुप्त काल की अगर मैं बात करूं तो मैं 2021 के मेंस के पेपर की बात कर रहा हूं, तो इस पूरे सेक्शन में दो नंबर का आप देखेंगे ना तो कोई क्वेश्चन नहीं आया है। क्लियर है। फिर रीजनल डायनेस्टीज से दो क्वेश्चन आए हैं दो नंबर के, कलचुरी से दो क्वेश्चन आए हैं, मराठा से फिर नहीं आया है, बस्तर के इतिहास से एक क्वेश्चन रहा है, और जो स्वतंत्रता आंदोलन या जो फ्रीडम मूवमेंट था उससे तीन क्वेश्चन रहे हैं। क्लियर है? तो मैंने ऑलरेडी बताया है कि फ्रीडम मूवमेंट जो है इसका इंपॉर्टेंस वेरी हाई है। आप देख लीजिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं। कलचुरी को मैंने बताया था हाई इंपॉर्टेंस है, तो देखिए क्वेश्चन दिख ही रहा है। क्षेत्रीय राजवंश रीजनल डायनेस्टीज मैंने बताया था हाई इंपॉर्टेंस है, तो देखिए क्वेश्चन दिख रहा है। लो इंपॉर्टेंस मैंने बताया है किसे, प्रागैतिहासिक काल को, इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दिख रहे हैं। मराठा मैंने हाई बताया है, क्यों? क्योंकि आपको आगे पता चलेगा, आगे क्वेश्चंस काफी हैं। क्लियर है? तो ये टू मार्कर। अब फोर मार्कर की बात करूं, सिक्सटी वर्ड्स वाले या थर्टी वर्ड्स वाले क्वेश्चन हो गए। सिक्सटी वर्ड्स वाले अगर क्वेश्चन की बात करूं फोर मार्कर, तो एक क्वेश्चन आया है प्रागैतिहासिक काल से लेकर गुप्त काल तक। कितना क्वेश्चन रहा है? एक, वन। क्षेत्रीय राजवंश से फिर एक क्वेश्चन आया, कलचुरी से नहीं आया है, मराठा से नहीं आया है, बस्तर के इतिहास से नहीं। फिर स्वतंत्रता आंदोलन फ्रीडम मूवमेंट जो है उससे फिर तीन क्वेश्चन आए हैं। क्लियर है? तो देख लीजिए भाई, टू मार्कर के आठ क्वेश्चन हो गए, तीन और एक चार, चार चार आठ, और चार के पांच हो गए होंगे, वन टू और थ्री फोर फाइव। अब आठ के तीन क्वेश्चन आने थे, तो एक फिर से पूछा है रीजनल डायनेस्टी क्षेत्रीय राजवंश से, एक मराठा से पूछा है तो बड़ा क्वेश्चन आ गया मराठे से, और उसके बाद एक स्वतंत्रता आंदोलन से फिर पूछा है। क्लियर है? पंद्रह मार्क्स का जो क्वेश्चन था बड़ा, इसमें से दो क्वेश्चन आए थे। एक जो है वो सीधा आया था बस्तर के इतिहास से, क्लियर है। और एक क्वेश्चन इसमें गुरु घासीदास जी है ना, इनसे संबंधित ये क्वेश्चन आ गया था। अब उसको मैंने इतिहास वाले में से हटा दिया, इसलिए पंद्रह में एक ही क्वेश्चन दिखाया है। कायदे सर दो होने चाहिए थे, दो में से एक ऑप्शन। अब आप खुद देखिए, जो क्षेत्रीय राजवंश वाला जो सेक्शन है, इससे अगर हम नंबर्स की बात करें कि कितने नंबर के क्वेश्चंस आए हैं, तो फोर मार्क का एक क्वेश्चन ये हुआ फोर, क्षेत्रीय राजवंश में से टू टू ज़ा फोर, चार नंबर का क्वेश्चन हो गया, दो दूनी चार, और चार का एक आया है तो फिर चार हो गया, और आठ का एक आया है तो आठ। तो रीजनल डायनेस्टी से अगर आप देखोगे ना तो चार चार आठ और आठ, सोलह नंबर का क्वेश्चन किस में से आया है? रीजनल डायनेस्टी। चार नंबर का किस में से आया है आपका? प्रागैतिहासिक काल से गुप्त काल तक। कलचुरी से देखोगे तो टू टू ज़ा फोर, चार नंबर का क्वेश्चन आया है। मराठा से देखिए तो आठ नंबर का एक क्वेश्चन तो ये है। बस्तर का इतिहास देखिए तो दो नंबर का एक आया है तो ये दो हुआ, और एक सीधा पंद्रह, तो पंद्रह, तो लगभग सत्रह नंबर आया बस्तर का हिस्ट्री। स्वतंत्रता आंदोलन अब आप देखेंगे तो छह नंबर ये हो गया, तीन क्वेश्चन दो नंबर के, फिर 4 नंबर के 3 तो 12 क्वेश्चन हो गए, और 8 का 1 तो 8, 20 और 6 26, 26 मार्क्स के क्वेश्चन। अब आप देखिए, आप छत्तीसगढ़ के हिस्ट्री में मान लीजिए ऐसे मुकाम पर पहुंच गए हैं, एक ऐसे पोजीशन पे पहुंच गए हैं कि आपको ज़्यादा याद नहीं हो रहा है, बड़ा समस्या हो रहा है, तो कुछ एक सेक्शंस है जिसमें आपको कमांड होना चाहिए, आपको अच्छा नंबर ज़रूर मिलेगा। जिसमें से एक सेक्शन क्या है, अब ये मैं अपने मन से नहीं बता रहा हूँ, ये देखिए बिल्कुल आपके सामने ही है, जो भी फैक्ट है आपके सामने एनालिसिस है। तो देखिए क्षेत्रीय राजवंश जो है, ये सेक्शन आप लोग इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करके रखिए, इसमें से आपको अच्छा नंबर मिल सकता है। ये देख लीजिए, स्वतंत्रता आंदोलन, इसको स्ट्रॉन्ग करके रखिए, इसमें से आपको अच्छा नंबर मिलेगा। ठीक है, अब कलचुरी, मराठा और बस्तर, ये तीन ऐसे टॉपिक हैं कि मैंने अलग-अलग ईयर्स में देखा है, इनमें से क्वेश्चन किसी में कम किसी में ज़्यादा। जैसे यहाँ पर देख के लग रहा है कि कलचुरी में से कम है, मराठा मीडियम है, बस्तर में ज़्यादा। एक वर्ष आपको ऐसा भी मिलेगा जिसमें बस्तर में कम रहेगा, मराठे में ज़्यादा रहेगा, कलचुरी में मीडियम रहेगा। तो ये तीन टॉपिक जो है ना, आपको इसको अच्छे से रेडी करना ही होगा। अगर आप इन तीन टॉपिक्स को रेडी कर लोगे तो आपको ये बीच वाले सेक्शन में भी अच्छा, मतलब क्षेत्रीय राजवंश, रीजनल डायनेस्टीज पर कमांड होना चाहिए, साथ में कलचुरी, मराठा, बस्तर का इतिहास ये आपका अच्छा खासा होना चाहिए, और स्वतंत्रता आंदोलन, मतलब प्रैक्टिकली बात यह है कि गुप्त काल तक का जो इतिहास है उसमें आप उतना ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। देखिए पहले तो मैं यही कहूँगा कि सिलेक्टिव स्टडी मत करिए, पूरा पढ़िए अच्छे से, समय है आपके पास, लेकिन फिर भी फंस गए तो ये जो सेक्शन है इस पर अगर फोकस थोड़ा सा कम है तो भी चल जाएगा। क्लियर है ये? ठीक है। अब वही सेम एनालिसिस देखते हैं 2020 का। अब 2020 में अगर आप एनालिसिस को देखोगे ना तो यहां पर आप देखेंगे तो 2 नंबर में प्रागैतिहासिक से गुप्त काल तक पूछा ही नहीं है। फिर से क्षेत्रीय राजवंश में एक क्वेश्चन आया है, कलचुरी में 2, मराठा में 1, बस्तर से 1, स्वतंत्रता आंदोलन से 3। 4 मार्क्स में 1 क्षेत्रीय, 1 कलचुरी, 1 मराठा। इसके बाद स्वतंत्रता आंदोलन से 4 नंबर का क्वेश्चन आया है। फिर जो 8 मार्क्स का क्वेश्चन है इसमें आप देखेंगे तो रीजनल डायनेस्टी से 1 है, मराठा से 1 है और 1 है स्वतंत्रता आंदोलन। अब 15 में ऑप्शन था क्षेत्रीय राजवंश या फिर स्वतंत्रता आंदोलन में से। क्लियर है। अब थोड़ा सा मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखिए तो क्षेत्रीय राजवंश से 2 नंबर का 1 तो 2 नंबर, 4 नंबर का 1 तो 4 नंबर, 8 का 1 तो 8 नंबर, 15 का 1 तो 15 नंबर।
तो आठ दो दस और चार चौदह, फोर्टीन, और ये पंद्रह ट्वेंटी नाइन। अब पंद्रह मैं दोनों में जोड़ूंगा, करना एक ही क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि मैक्सिमम कितने मार्क्स का आया था। अब कलचुरी की बात करिए तो टू टू ज़ा फोर, फोर मार्क्स का यहाँ से आ गया और फोर का यहाँ से, तो यहाँ से आठ मार्क्स का आ गया। अब देखिए यहाँ पे मराठा बढ़ गए हैं, तो टू मार्क्स का एक क्वेश्चन, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन, एट मार्क्स का एक, तो फोर्टीन मार्क्स के आ गए मराठे भाई। बस्तर का देखिए यहाँ पर कम हो गया है, तो दो नंबर का मैं बोला था ना, मराठा, बस्तर और कलचुरी जो है आपस में कम ज़्यादा होते रहेंगे, ठीक। और स्वतंत्रता आंदोलन, अब स्वतंत्रता आंदोलन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर फिर से छः नंबर का ये हो गया, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर फोर टू ज़ा एट, एट वन ज़ा एट और फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, तो आठ दूनी सोलह, छः छब्बीस, सॉरी आठ दूनी सोलह और छः बाईस और पंद्रह लगभग थर्टी सेवन। तो फिर से जो चंक है, फिर से जो चंक है वो आप देखिए कहाँ से मिल रहा है आपको, फ्रीडम मूवमेंट से, स्वतंत्रता आंदोलन। तो कुछ याद हो ना हो अच्छे से, स्वतंत्रता आंदोलन जो है खासकर 1857 का जो क्रांति हुआ और उससे आगे राज्य की आज़ादी तक, अगर ये सेक्शन स्ट्रांग है तो आपको अच्छा नंबर मिलेगा छत्तीसगढ़ के हिस्ट्री में। इसके बाद 2019 का पेपर देखिए तो प्रागैतिहासिक काल से गुप्त काल तक ये जो सेक्शन है यहाँ से ना दो नंबर का एक क्वेश्चन आया है बस। रीजनल डायनेस्टी से दो नंबर का एक क्वेश्चन, कलचुरी से दो नंबर के दो, फिर मराठा से एक, बस्तर के इतिहास से एक और स्वतंत्रता आंदोलन से दो। क्लियर है। चार मार्क्स की बात करूं तो दो रीजनल डायनेस्टी से आया है, क्षेत्रीय राजवंश से एक, मराठा से, और उसके बाद दो कहाँ से आया है फिर से स्वतंत्रता आंदोलन। आठ की बात करें तो एक मराठा, दो स्वतंत्रता आंदोलन, पंद्रह की बात करूं तो रीजनल डायनेस्टी से एक और स्वतंत्रता आंदोलन से फिर से एक। फिर से वही मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे तो यहाँ से ये दो नंबर का आया है गुप्त काल, प्रागैतिहासिक काल से लेके, रीजनल डायनेस्टी तो दो नंबर यहाँ, चार दूनी आठ और पंद्रह एकम पंद्रह, तो लगभग पच्चीस मार्क्स का। कलचुरी दो दूनी चार मार्क्स का आया है, मराठा तो दो का एक, चार का एक, आठ का एक, तो फोर्टीन मार्क्स का। बस्तर दो नंबर का आया है और यहाँ पर आप देखिए दो के दो चार, चार के दो आठ, आठ के दो सोलह और पंद्रह का एक। तो खैर पंद्रह का ऑप्शन है, या इसमें से पंद्रह उठाएंगे तो फिर ये नहीं मिलेगा और इसमें से उठाएंगे तो इसमें, लेकिन मैं मैक्सिमम बता रहा हूँ। तो बीस, अट्ठाईस और पंद्रह कितना हो जाएगा, देखो चार और आठ हो गया बारह, और बारह और सोलह कितना हो गया, तो हो गया ट्वेंटी एट, और प्लस अगर फिफ्टीन यहाँ से ले लिए तो ये फिफ्टीन और जुड़ जाएगा यार, फोर्टी थ्री हो जाएगा। तो देख लीजिए आप मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, प्रैक्टिकली मैंने आपको क्या बताया इसके हिसाब से कि जो स्वतंत्रता आंदोलन वाला सेक्शन है, फ्रीडम मूवमेंट, इसको आप बिल्कुल स्ट्रांग रखिए। क्षेत्रीय राजवंश, रीजनल डायनेस्टीज, इसको बहुत स्ट्रांग रखिए। इसके अलावा सेकेंड प्रायोरिटी में स्ट्रेंथ होना चाहिए कलचुरी, मराठा, बस्तर, ठीक। लास्ट में प्रागैतिहासिक काल, गुप्त काल। ये पिछले तीन वर्ष के जो पेपर्स हैं उसको देखने के बाद मुझे लग रहा है ऐसा। एनीवेज ठीक है, अब ये तो हम लोग देख लिए कि कहाँ कहाँ से हम लोग का फोकस रखने से हम लोग को ज़्यादा नंबर मिल सकता है। अब आंसर राइटिंग की अगर मैं बात करूं, मतलब कैसे ज़्यादा नंबर लेकर आ सकते हैं, तो देखिए मैं आंसर राइटिंग को कुछ स्टेप्स में समझाता हूं। बेसिकली स्टेप जो है वो मेरे हिसाब से तीन है, आपको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे तो बहुत ईजी है। पहला जो स्टेप होता है ना, वो होता है क्वेश्चन के अंडरस्टैंडिंग का। देखिए क्या है, जब तक आप क्वेश्चन जो है उसे ढंग से समझेंगे नहीं, मतलब अगर आपको क्वेश्चन की प्रॉपर समझ नहीं है, तब तक आप अच्छा आंसर नहीं लिख सकते। बहुत इजी सा एक एग्जाम्पल देता हूं आपको। घर में बोले कि जाओ नमक लेके आना, आपको पता ही नहीं है कि नमक क्या है, तो आप क्या करोगे, नमक, शक्कर, हल्दी, मिर्चा, धनिया सब कुछ उठा लोगे एक साथ और ले आओगे, ठीक है। और पता चल रहा है कि सब ले आए हो, उसमें नमक ही नहीं है, फिर आपको क्या बोलेंगे, अरे नमक लाल के हम तो ला, बाकी जा रहा क्या, नमक ला। तो बस चेकर भी वही देखेगा। अगर आपको क्वेश्चन की प्रॉपर समझ नहीं है, क्वेश्चन को आप ढंग से नहीं समझे हैं, तब आप जो पूछा गया है उसको छोड़ के बाकी सब कुछ लिख के आएंगे। हो सकता है कि जो पूछा गया उसको थोड़ा बहुत लिख भी दें, लेकिन बाकी सारी चीज़ें बहुत सारी रहेंगी। क्लियर है? तो ये बेसिकली क्या है, जगह को खाएगा और फालतू का चीज़ रहेगा जो कि क्वेश्चन में रिक्वायर्ड नहीं है। तो इससे क्या होने वाला है, आपका नंबर कटने वाला है भाई, आपको थोड़ी पूरा नंबर मिलेगा। ठीक है, तो अंडरस्टैंडिंग की बात हो गई, समझ। अंडरस्टैंडिंग के बाद आपके पास आंसर में एक अच्छा कंटेंट होना चाहिए। समझ में आया? या हिंदी में अगर कह दूं तो बेसिकली वो जो विषय है, जिस विषय में आपको क्वेश्चन पूछा गया है, उसकी आपको जानकारी और साथ में उसके फैक्ट या तथ्य। तो पहले में क्वेश्चन को समझना है, समझ के अपने मन में इस बात को लाना है कि इससे संबंधित कंटेंट या इस विषय से संबंधित तथ्य, जानकारी क्या-क्या है मेरे पास। क्लियर है? तो ये क्या किया आपने, अपने दिमाग में सारा कंटेंट जो है उसको एक जगह एकत्रित कर दिया कि मेरे क्या-क्या लिखना है। थर्ड, थर्ड क्या होता है, तो थर्ड बेसिकली है प्रेजेंटेशन।
अब बेसिकली क्या है प्रेजेंटेशन, मतलब किस प्रकार से आप प्रस्तुतिकरण कर रहे हैं। अब समझिएगा ये सब क्या है, सब्जी भाजी तरकारी, तो ये क्या है इसका तड़का। अब आपको कोई बोलेगा खिचड़ी खा लो तो आप आधा मन से खिचड़ी खाओगे, और वही बोलेगा कि खिचड़ी जो है उसमें घी तड़का है बढ़िया, थोड़ा स्वाद बढ़ जाता है। तो आंसर में प्रेजेंटेशन जो है या प्रस्तुतिकरण है, इसका क्या होना चाहिए, तड़का होना चाहिए। अब ये जो तड़का है, इस तड़के में क्या-क्या हो सकता है, तो मैप हो सकता है, टेबल हो सकता है, ग्राफ हो सकता है, इसके अलावा किसी प्रकार का कोई चार्ट हो सकता है। समझ में आया? इसके अलावा क्या हो सकता है, तो कोई <clears throat> फ्लो चार्ट, खैर चार्ट ही में आ गया, फ्लो चार्ट हो सकता है। तो मैप है, टेबल है, ग्राफ है, फ्लो चार्ट है, इसके अलावा कोई अलग से कोई डायग्राम है तो डायग्राम। तो ये सब क्या करने वाले हैं, ये सब आपके आंसर का जो प्रेजेंटेशन है उसको और क्या करेंगे, बेहतर बनाएंगे। क्लियर है ये बात? अच्छा, तो हमने क्या देखा पहले कि ट्रेंड क्या है, फिर हम लोग ने देखा कि एक अच्छा जो आंसर है इस आंसर में क्या-क्या होना चाहिए। तो अच्छे आंसर के लिए सबसे पहले क्वेश्चन को समझना ज़रूरी है, हमारे पास उस कंटेंट का अच्छा नॉलेज भी होना चाहिए और उसे हम क्या कर सकें तो एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट या प्रस्तुत कर सकें। प्रेजेंटेशन में ग्राफ, चार्ट, फ्लो चार्ट, इन सब चीज़ों की हम क्या कर सकते हैं, मैप की, टेबल की, डायग्राम की हेल्प ले सकते हैं। अब एक मन में बात ये आनी चाहिए आप लोग के कि ये तो ठीक है, क्या होना चाहिए देख लिए, लेकिन इन सब चीज़ों का इस्तेमाल कैसे करें। अचानक से कहोगे कि इसमें फ्लो चार्ट आना चाहिए, तब आपके दिमाग में क्लिक नहीं करेगा आंसर लिखते टाइम कि फ्लो चार्ट बन सकता है कि नहीं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा मैं आपको बता रहा हूं। इसके लिए आंसर राइटिंग जो है ना, इसको आप दो फेज में बांटो। पहला जो फेज रहेगा ना वो रहेगा बेसिक और दूसरा रहेगा एडवांस। अब बेसिक फेज के आंसर राइटिंग की मैं बात करता हूं कि बेसिक फेज में क्या होना चाहिए। बेसिक फेज में यह होना चाहिए कि मान लीजिए मैंने टॉपिक पढ़ा कलचुरी प्रशासन, क्लियर है। अब मैं क्या करूं तो इसके ऊपर से मेंस के क्वेश्चंस देखूं।
बेसिक फेज में आपको क्वेश्चन पढ़ के सीधा आंसर राइटिंग पे नहीं कूद जाना है। बेसिकली आपको ना अपने आप को एक मिनट से दो मिनट का समय देना है, क्योंकि अभी आप आंसर राइटिंग सीख रहे हैं ना, बेसिक फेज पर हैं। और समय देके आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन से संबंधित जितने फैक्ट हैं, जितने तथ्य हैं, उनको एक जगह पर क्या करिए, पहले लिख लीजिए। क्लियर है? अब उसके बाद देखिए क्या इनमें से कुछ फैक्ट्स को किसी पॉइंट के अंदर ग्रुपिंग की जा सकती है। तो देखिए फैक्ट्स का कोई ग्रुप बन रहा है, ठीक है, बन रहा है नहीं बन रहा है, जो भी चीज़ है, तो एक बार देखिए ज़रा। फिर देखिए कि इनसे संबंधित क्या कोई मैप या कोई डायग्राम या कोई फ्लो चार्ट बन रहा है। तो इन सब चीज़ों में कम से कम दो से तीन मिनट जो है वो इन्वेस्ट करिए। तीसरी चीज़ देखिए कि यहाँ पर जो फैक्ट है उसका लॉजिकल सीक्वेंस क्या होना चाहिए। भाई लॉजिकल सीक्वेंस, हर चीज़ का एक तो लॉजिकल सीक्वेंस होता है। उदाहरण के लिए मान लो क्वेश्चन आ गया जाजल देव के बारे में बताइए करके, तो आप थोड़ी लिखोगे जाजल देव की मृत्यु पहले, फिर उनकी बीबी कौन थी, फिर वो कहाँ जीते, फिर वो कौन सा सिक्का चलाए, फिर उनका जन्म। तो लॉजिकल सीक्वेंस नहीं ना, लॉजिकल सीक्वेंस क्या है, जन्म से लेके मृत्यु तक बताएंगे। तो आप क्या करिए, जो फैक्ट आपने एकत्रित किए हैं उनकी ग्रुपिंग करी, फिर ये देखिए कि किस फैक्ट को पहले लिखना है, किसको आखिरी में लिखना है, लॉजिकल सीक्वेंस क्या है, क्या इसमें कोई मैप बनाया जा सकता है, क्या कोई डायग्राम बनाया जा सकता है, कोई फ्लो चार्ट बनाया जा सकता है। इतनी सारी चीज़ें जब आपके मन में आ गई दो से तीन मिनट सोचने के बाद, तब आपके दिमाग में एक रफ ड्राफ्ट जो है मैप का तैयार हो गया क्वेश्चन का कि यार मुझे क्या करना है इस क्वेश्चन में। अब आप क्या करिए, अब आंसर राइटिंग को करिए। तो ये बेसिक फेज है, समझ में आया? बेसिक फेज में आपको क्वेश्चन लिख के सीधा आंसर लिखने पर नहीं उतर जाना है। ऐसे में दिक्कत क्या होगा पता है, आप क्वेश्चन से आंसर तो लिख लोगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास बुक है, पढ़े, आंसर को लिख लिए, लेकिन आंसर को आकर्षक कैसे बनाएंगे, प्रेजेंटेशन कैसे अच्छी होगी। अब बेसिकली क्या होगा, ये तो हो गया बेसिक फेज। एडवांस फेज क्या होता है, तो एडवांस फेज वो होता है जब आप सीधा क्वेश्चन को पढ़ो और ये जो चीज़ें आप क्या कर रहे हो, कहीं पर लिख के कर रहे हो, कॉपी में कर रहे हो, इसको आप अपने माइंड में, दिमाग में कर सको और सीधा क्वेश्चन के बाद आंसर लिखो। ये फेज है आपका एडवांस। तो बेसिकली होता क्या है, जब आप बेसिक फेज में सौ दो सौ आंसर लिखोगे अलग-अलग टाइप्स के, तो आपके दिमाग में एक सिस्टम बनने लगता है कि कैसे क्वेश्चंस का कैसे आंसर मुझे अप्रोच करना है, कैसे क्वेश्चंस में मैप आता है, कैसे क्वेश्चन में फ्लो चार्ट आता है, ये दिमाग में बात बैठने लगती है। तो बेसिकली जब आप मेंस लिखने जाओगे और क्वेश्चन को देखोगे, तुरंत क्लिक होगा कि अरे इस क्वेश्चन में मैं फ्लो चार्ट बनाया था, चार लाइन में बन गया था, बढ़िया लग रहा था, आप तुरंत उसको बना देंगे। नहीं तो क्या होगा, आप वही थ्योरेटिकल लिखना चालू करोगे और क्या हो जाएगा, पूरा जगह खत्म हो जाएगा और कुल मिला के कुछ हासिल नहीं होगा, नंबर कम मिलेगा। क्लियर है? तो इस प्रकार से आप अपने आंसर राइटिंग को क्या कर सकते हैं, सुधार सकते हैं। ऐसे छात्र जो इस वीडियो को देख रहे हैं और उनके पास कोई भी गाइड नहीं है, मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो आपके आंसर को चेक कर सके, तो आप लोग कुछ मत करो, बेसिक फेज में से आंसर को लिखो एक बार, उसके बाद उस आंसर को दो चार घंटे के लिए छोड़ दो। दो चार घंटे के बाद उस टॉपिक को एक बार फिर से पढ़ना और उसके बाद देखना क्या उस आंसर में उस टॉपिक के सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि नहीं। अगर नहीं है तो मान लीजिए आपके आंसर में कमी है। और ऐसे लोग जिनके पास कोई गाइड है तो उन लोग भी उस आंसर्स को अपने गाइड से चेक कराइए और उनसे फीडबैक लीजिए। क्लियर है? ऐसे लोग जो लोग रायपुर में रहते हैं और उनको लगता है कि वो हम लोग से मिल सकते हैं आके, तो रायपुर का जो सेंटर है हमारा, दुर्ग का जो सेंटर है, वहाँ पे हम जो फैकल्टीज़ हैं, ठीक है, हम लोग रेडी हैं। आप अगर आएंगे तो हम लोग बिल्कुल आपको गाइड करेंगे, बताएंगे कि आंसर राइटिंग जो है वो कैसे बेहतर करी जा सकती है। क्लियर है? तो बेसिकली इस प्रकार से आंसर राइटिंग को आपको स्टार्ट करना है। तो पहले बेसिक फेज, कम से कम एक महीना आपको बेसिक फेज को देना है, एक से दो महीना। जितना बेसिक फेज को आप दोगे ना, उतना ज़्यादा आपका आंसर राइटिंग बेहतर होने वाला है। क्लियर है? तो हमने क्या देख लिया, आंसर राइटिंग से पहले क्वेश्चंस का एनालिसिस देख लिया, कहाँ से क्या आता था टॉपिक वाइज। फिर हमने आंसर राइटिंग में क्या चीज़ों को ध्यान रखना है देख लिया। फिर आंसर राइटिंग को कैसे करना है ताकि ये जो चीज़ें हैं प्रेजेंटेशन, इसका हम इस्तेमाल कर सकें। देखिए आंसर राइटिंग के साथ सबसे बड़ा समस्या क्या होता है, कंटेंट तो सब याद कर लेते हैं, प्रेजेंटेशन नहीं कर पाते, क्योंकि प्रैक्टिस कम रहती है ना, समस्या यहाँ पे आ जाती है। तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है आंसर लिखने की, ताकि प्रेजेंटेशन वो बेहतर रहे। प्रेजेंटेशन दिमाग में कैसे फिट होगा, कैसे सेट होगा, बार बार आंसर को लिख के। क्लियर है? अच्छा, chhattisgarh ka itihas के बारे में मैं आपको बता दूं, भयंकर स्कोरिंग सेक्शन है, इतना इजी इजी और सुपर फैक्चुअल क्वेश्चन आता है ना, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है इसमें से। मतलब मैं आपको बता दूं, आप लोग ना देखोगे, आप लोग बिल्कुल विश्वास नहीं होगा कि कितना इजी इजी क्वेश्चन जो है इसमें से पूछा गया है। क्लियर है? चलिए अब क्या करते हैं, तो हम लोग देखते हैं कि कैसे क्वेश्चन के कीवर्ड्स जो हैं वो आपको इस सेक्शन में देखने को मिल सकते हैं और उनको आपको अप्रोच कैसे करना है। तो पहला जो कीवर्ड है ना, वो है आपको मिलने वाला है उल्लेख करिए या मेंशन। किसी राजा का उल्लेख करिए, मेंशन करिए भाई इस किंग के बारे में बताइए, तो कुछ नहीं है। इसका मतलब क्या होता है, किसी राजा के बारे में जिक्र करो, जो जानते हो उसको बता दो। समझ में आया? जिक्र करो, जो जानते हो वो बता दो। मतलब कुल मिला के ये एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है, सीधा सीधा फैक्ट पूछ रहा है। किसी चीज का आपको वर्णन करने, उसे डिस्क्राइब करना, इसके बारे में कह सकता है। वर्णन मतलब कुछ नहीं, उसी का क्या देना है, विवरण देना है, या उसी के बारे में आप कह लो, सीधा सीधा आपको समझा देना है।
तो ये भी फैक्ट संबंधित है, कुछ फैक्ट लेके ही समझाओगे ना, अपने मन से थोड़ी बोलते रहोगे। किसी का महत्व बताने कहता है या इंपॉर्टेंस, एकदम ये भी फैक्चुअल है भाई, ठीक है। इसमें अपना फैक्चुअल कहने के मतलब नहीं कि इससे संबंधित कुछ फैक्ट है, फैक्चुअल कहने का मतलब ये है कि इसमें आपको अपना दिमाग नहीं लगाना है, जो चीजें ऑलरेडी आपके पास कंटेंट में है उन्हीं चीजों को क्या करना है, लिख देना है, ठीक है। अब अगला क्या है, प्रकाश डालिए या थ्रो लाइट। कभी भी थ्रो लाइट या प्रकाश डालिए आ गया ना, इसका मतलब कुछ नहीं है, आपको इसे एक्सप्लेन करना है थोड़ा डिटेल में या समझाना है और कुछ नहीं है। तो इनका भी आधार क्या रहेगा, बट ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ फैक्ट ही रहने वाले हैं आधार, कुछ ना कुछ फैक्ट ही रहने वाले हैं आधार। फिर किसी की भूमिका या रोल, इसके बढ़ने में इसकी क्या भूमिका थी, कम होने में इसकी क्या भूमिका थी, क्लियर है ये, ठीक। किसी व्यक्ति की भूमिका बोल सकता है कि छत्तीसगढ़ का जो स्वतंत्रता आंदोलन है उसमें पंडित सुंदरलाल शर्मा की क्या भूमिका थी, तो कुछ नहीं, ये भी फैक्चुअल क्वेश्चन है, बिल्कुल सीधा बताना है उन्होंने कब कब क्या क्या किया है करके। फिर क्या है, एक क्वेश्चन आ सकता है जिसमें आपको कहेगा टिप्पणी लिखिए, नोट लिखिए, या इसी को कमेंट भी बोल सकता है। तो इसमें कुछ नहीं है, अगर किसी चीज़ के बारे में नोट लिखने को कहे या कहे कि इसके बारे में क्या करिए, टिप्पणी लिखिए, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने विचार बताने कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, आपका व्यू क्या है इसके बारे में। तो अपना विचार या व्यू बताया, कम शब्दों में है तो कम में बताइएगा, ज़्यादा है तो ज़्यादा में। आलोचनात्मक विश्लेषण, ये थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन होता है। क्रिटिकल एनालिसिस, एनालिसिस करना मतलब उस चीज़ को विश्लेषण करना, ये तो समझ गए। क्रिटिकल मतलब आलोचना करते हुए, मतलब नेगेटिव। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन था कि जो सूबेदारी सिस्टम चलता था उसका क्रिटिकल एनालिसिस या आलोचनात्मक विवरण या विश्लेषण करना था। तो विश्लेषण तो करना है, सूबेदारी के बारे में डिटेल तो करना ही है, विश्लेषण करके एनालाइज करके बताना है क्या था कैसा था, लेकिन आलोचना करते हुए मतलब क्रिटिकल तरीके से, मतलब इसमें से जितने नेगेटिव्स हैं उन सभी पॉइंट्स को हमको क्या करना है, हाईलाइट करना है, दर्शाना है, बताना है। तो अब सामान्य तौर पर देखेंगे तो छत्तीसगढ़ के हिस्ट्री में से इतने इजी इजी वर्ड्स वाले क्वेश्चन हैं, जैसे सीधा बताओ उसके बारे में, उसका जिक्र करो, विवरण दे दो, मतलब समझा दो, इंपॉर्टेंस तो फैक्ट ही है। प्रकाश डालिए बोले तो एक्सप्लेन कर देना, किसी का रोल बोले क्या रोल है, क्या भूमिका है उसकी, तो ये भी फैक्चुअल क्वेश्चन है। टिप्पणी लिखना है तो अपने विचार बताना है, और आलोचनात्मक विश्लेषण है तो कुछ नहीं है, क्रिटिकल एनालिसिस है वो, मतलब उसको एनालाइज तो करना है, विश्लेषण तो करना है, लेकिन एक क्रिटिक के तौर पर नेगेटिव, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा क्या करते हैं हम लोग, अभी जो लेटेस्ट मेंस हुआ है CGPSC mains 2021, इसके क्वेश्चंस को एक बार देखते हैं, आप में कॉन्फिडेंस आएगा कि छत्तीसगढ़ का जो हिस्ट्री है उसमें से कितने इजी इजी क्वेश्चन आते हैं। टू मार्कर देखिए, पहला क्वेश्चन क्या था, वेन सान ने अपने यात्रा विवरण में छत्तीसगढ़ के बारे में क्या लिखा है। एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन, क्या लिखा है ज्यों त्यों उतार के बता दो, ठीक है। फॉन्ट थोड़ा छोटा दिख रहा है क्या फॉन्ट, अब शायद बड़ा दिखेगा। अगला क्वेश्चन है, आरंग का जो ताम्रपत्र मिला है राजर्षि तुल्य डायनेस्टी, राजर्षि तुल्य कुल का आरंग कॉपर प्लेट, इसके बारे में जानकारी दीजिए। तो कॉपर प्लेट के बारे में जितना इंफॉर्मेशन आपको पता है उसको लिख दीजिए, टू मार्कर। क्लियर है ये बात? ठीक है भाई। अब इस क्वेश्चन को अगर आप देखोगे, सेकंड क्वेश्चन को, तो सेकंड क्वेश्चन जो है ना, इसमें आप क्या कर सकते हैं, तो उसमें आप टेबल यूज कर सकते हैं। जितना इंफॉर्मेशन है उसको एक टेबल के फॉर्म में करिए, तो कंटेंट तो वही है, लेकिन क्या हुआ, आपने उसमें एक थोड़ा सा प्रेजेंटेशन का तरीका चेंज कर दिया। क्लियर है? ठीक है। अब वेन ने छत्तीसगढ़ के बारे में क्या-क्या लिखा है, इसको आप पॉइंट वाइज लिख सकते हैं सीधा। कुछ लोगों के मन में एक द्वंद्व चलता है कि पॉइंट वाइज लिखना है कि आंसर को सीधा सीधा थ्योरेटिकली पैराग्राफ में लिखना है। सब अपने आप में सही है, सब अपने आप में गलत है। बस इतना याद रखिएगा कि जो छोटे क्वेश्चंस है दो-दो नंबर के, यहाँ पर फैक्ट पूछ रहा है ना, तो आपको सेंटेंस फॉर्मेशन से ज़्यादा फैक्ट्स पर उतरना है। सीधा पॉइंट बनाओ, फैक्ट लिखो, आपको नंबर फैक्ट का मिलेगा, ना कि कितना सुंदर आप सेंटेंस बना रहे हो। नहीं, वेन सान क्या बताया है इसमें नंबर मिलेगा, ना कि आप बहुत अच्छे हैंड राइटिंग में वेन सान लिख रहे हो, चीन से आया था, चाइनीज टाइप दिखता था, लंबा आँखी था, ये लिखोगे नंबर नहीं मिलने वाला है भैया। समझ में आया? तो फैक्चुअल क्वेश्चन में फैक्ट देने हैं, वहां पर आप सेंटेंस फॉर्मेशन के बारे में मत जाइएगा, ज़्यादा पीछे नहीं। हिस्टोरिकली मैंने ये देखा है जिन लोगों ने पॉइंट वाइज, आंसर्स को अप्रोच किया है उन लोगों को काफ़ी अच्छे नंबर मिले हैं। तो मैं पर्सनली मेरे से पूछोगे तो मैं कहूँगा पॉइंट वाइज लिखना ज़्यादा नंबर मिलेगा, लेकिन ये कोई मापदंड नहीं है। अब अगला क्वेश्चन दो नंबर का देखिए कैसा था, ब्रिटिश नियंत्रण के काल में छत्तीसगढ़ में हुए सावंत भारती का मामला क्या था। तो कुछ नहीं, एक तो केस हो गया था सावंत भारती का, उस केस के बारे में आपको पूछ रहा है कि उसके बारे में आप बताओ कि आप क्या जानते हो, क्या केस था वो। तो कुछ नहीं, ये भी प्रैक्टिकली देखोगे तो अपना दिमाग कुछ नहीं, एक फैक्ट है जिसको आपको क्या करना है, लिखना है। अगला, परलकोट के जमींदार गेंद सिंह जो है, इनके बारे में आप क्या जानते हैं। ठीक, अब गेंद सिंह के बारे में बहुत सारा इंफॉर्मेशन सबको पता है, सेंटेंस फॉर्मेशन में जाओगे नहीं लिख पाओगे, इसको पॉइंट वाइज कर दो।
अगल बगल में पॉइंट लिखो, ऐसा नहीं कि एक लाइन के में एक पॉइंट, अगले लाइन में अगला पॉइंट, तीसरे में तीसरा, ऐसा लिखोगे चार ठो लाइन है, खत्म हो जाएगा। इनके बारे में इजीली पाँच छः पॉइंट मिल सकता है। कहाँ के थे, कहाँ के जमींदार थे, कौन जनजाति थे, कौन सा जो <clears throat> ट्राइबल रिवोल्ट है उसको लीड किया, ठीक है, शहीद वहीद भी कुछ बोलते हैं, ध्यान है कि नहीं, ठीक है, छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद है ना ये, परलकोट विद्रोह के नायक थे, तो इन सब चीज़ों के बारे में आप पॉइंट पॉइंट में लिख सकते हैं डायरेक्टली। अगला, कलचुरी शासक रत्नदेव थर्ड जो है, रतनपुर में इन्होंने क्या किया है, मंदिर बनवाए हैं। अब इन्हीं का क्या करना है, उल्लेख करना है, मेंशन करना है आपको। बताइए भाई, जिक्र करिए कौन कौन सा मंदिर बना है, क्या क्या, तो फिर से कुछ नहीं, फैक्चुअल है, पॉइंट में बनाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बनी समिति के किन सदस्यों को पांच पांडव कहा जाता था? तो सीधा किन, विच मेंबर्स, मतलब ये आपसे नाम पूछना चाह रहा है, नेम आपको यही बताना है, मतलब सीधा सीधा फैक्चुअल है, पॉइंट वाइज लिख दीजिएगा, ठीक है। फिर दो नंबर का अगला क्वेश्चन क्या है, कलचुरी शासक रत्नराज प्रथम, रत्नराज फर्स्ट जो हैं, उनके कार्यों का क्या करिए, उल्लेख करिए, मेंशन करिए फिर से, तो इसको आप पॉइंट वाइज कर सकते हैं, ठीक। अब ये जो रत्नराज फर्स्ट थे, इनका संबंध रतनपुर और तुम्माण दोनों जगह से है, तो आप मैप पे रतनपुर और तुम्माण दिखा भी सकते हैं। क्लियर है कि तुम्माण में क्या किया, रतनपुर में क्या किया, दोनों को, ठीक। तो बेसिकली क्या है, इससे आपका आंसर और प्रेजेंटेबल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में असहयोग आंदोलन के प्रभाव का वर्णन कीजिए। तो क्या क्या प्रभाव हुआ इसको बताना है शॉर्ट में, फिर से पॉइंट वाइज अप्रोच करिएगा क्योंकि जगह जो है स्पेस ज़्यादा नहीं है। क्लियर है। तो ये दो मार्क्स के क्वेश्चन थे। अब अगर चार मार्क्स के क्वेश्चन की मैं बात करूं तो छत्तीसगढ़ के जो पूरा पाषाण युग के स्मारक हैं उनकी जानकारी देखिए, ऐसे मॉन्यूमेंट्स जो कि पेलियोलिथिक एज से संबंधित है छत्तीसगढ़ में। समझ में आया? अब आपको पता है कि ऐसे बहुत सारे लोकेशंस हैं जहां पर छत्तीसगढ़ में पाषाणकालीन स्थल है, हाँ कि ना? तो इनको आप मैप के माध्यम से क्या करिए, अप्रोच करिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आप क्या करिए, जानकारी तो दीजिए स्मारकों की कहाँ कहाँ है, लेकिन उसे मैप पर दर्शाइए, नंबर अच्छे मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, शरभपुरी डायनेस्टी जो है उसकी स्थापना पर प्रकाश डालिए। मतलब क्या करिए, अब प्रकाश डालने बोल दिया है आप लोग। अब देखिए मैंने आपको प्रकाश डालने में क्या बताया था, प्रकाश डालने के लिए आपको क्या करना था, एक्सप्लेन करना था। देखिए लिखा है ना, थोड़ा सा डिटेल में समझाना है कि कैसे हुए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ी सी स्टोरी बतानी होगी कि कैसे शरभपुरी वंश जो है छत्तीसगढ़ में आया। क्लियर है? कुछ लोकेशंस भी रहेंगे, इसे आप मैप के माध्यम से बता सकते हैं, जैसे क्या उनकी कैपिटल थी, क्या उनका क्षेत्र था, तो ये मैपिंग रखें, इसमें मैपिंग कर देंगे तो आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? असहयोग आंदोलन के संदर्भ में पंडित सुंदरलाल शर्मा के सत्याग्रह आश्रम की क्या भूमिका थी? तो अब सत्याग्रह आश्रम की भूमिका पर्टिकुलरली, तो आप बताइएगा कि ये कहाँ पर है और क्या भूमिका, कब बना, ऐसे पॉइंट्स को आपको डील करना पड़ेगा कि कब बना, कहाँ पर, क्या भूमिका। अब यहाँ पर भूमिका बोला है तो एटलीस्ट इतना तो बता देना कि कहाँ पर था और कब बना, नहीं तो आंसर आपका बड़ा अधूरा टाइप का लगेगा। क्लियर है ये? अगला क्वेश्चन है, ठाकुर प्यारेलाल सिंह की भूमिका पूछा है कि क्या भैया इनका रोल था। ठीक, तो बहुत सारे मिलेंगे, इनकी जो भूमिका है उसमें बहुत से पॉइंट्स हैं, आप पॉइंट वाइज अप्रोच डालेंगे तो बहुत सारी चीज़ों को आप क्या कर पाएंगे, लिख पाएंगे। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबको पता होगा, वो है क्या, मिल मजदूर जो आंदोलन था। क्लियर है, लेबर मूवमेंट छत्तीसगढ़ में, इसके नायक थे, नेता थे कह लीजिए। ठीक, उसके बाद छत्तीसगढ़ की रियासतों का विलय किस प्रकार से हुआ, विवरण दीजिए, तो आपको इसका डिस्क्रिप्शन देख देना है। ठीक है, वर्णन करना है कि किस प्रकार से रियासतों का क्या हुआ विलय, तो एटलीस्ट जितने रियासत थे उनको मैप के माध्यम से दर्शाया भी तो जा सकता है ना। तो हर क्वेश्चन में आप देखेंगे कि अच्छे प्रेजेंटेशन का स्पेस हर क्वेश्चन में है। सेकेंडली, अब आठ नंबर के क्वेश्चन की बात करें तो छत्तीसगढ़ के नलवंशी शासकों का उल्लेख कीजिए। अब बहुत सारे रूलर्स के बारे में बताना है तो बट ऑब्वियस सी बात है पॉइंट वाइज बताना पड़ेगा। फिर बिंबा जी के जो कार्य थे उनका मूल्यांकन कीजिए। अब यहाँ पर एक नया शब्द मिल गया, मूल्यांकन, इवैल्यूएट।
देखिए, सबसे पहले अपन समझ लेते हैं कि ये जो मूल्यांकन शब्द है, इवैल्यूएट करने का जो मतलब है वो क्या होता है। तो इवैल्यूएट करने का या मूल्यांकन करने का मतलब है एकदम इजी तौर पर कुछ नहीं, आपको क्या करना है, इसके महत्व को बताना है। मतलब क्वेश्चन क्या निकला, तो क्वेश्चन ये निकला कि बिंबा जी ने जो कार्य किए हैं उनका क्या करिए, महत्व बताइए, क्या इंपॉर्टेंस था बताइए। तो कुछ नहीं करिए, बस बिंबा जी के जो कार्य हैं उन कार्यों को क्या करिए आप, तो एक तरीके से कैटेगराइज कर दीजिए, प्रशासनिक तौर पर, सामाजिक तौर पर, धार्मिक तौर पर, और क्या करिए, इन सभी कार्यों का महत्व बता दीजिए।
ठीक, अब उसके बाद अगला क्वेश्चन है, दुर्ग जिले में सविनय अवज्ञा आंदोलन के जो प्रमुख घटना थी उसका विवरण दीजिए। तो ये सीधा सा एक क्वेश्चन मिल गया जिसमें आपको क्या करना है, तो विवरण, वर्णन या एक अकाउंट देना है। तो <clears throat> सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय दुर्ग जिले में बहुत सारी चीज़ें हुई थी जिसको आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पर पॉइंट वाइज बताना रहेगा।
नेक्स्ट क्या है, अब छत्तीसगढ़ में जो सामाजिक पुनर्जागरण हुआ है, मतलब जो समाज है वो किस प्रकार से पुनः जागृत हुआ, कैसे एक सोशल रेनासा हुआ, कैसे बदलाव आया, किसके द्वारा, गुरु घासीदास के द्वारा। या गुरु घासीदास की इस बदलाव में क्या भूमिका थी, क्या रोल था, इसका क्या करना है आपको प्रकाश डालना है। तो काफ़ी कुछ कल्चर से संबंधित है, क्लियर है। कल्चर वाले सेक्शन में इसको और भी देखेंगे, बट आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन कैसा है कि ये एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं है, इसमें काफ़ी कुछ जो है आपको अपने हिसाब से सोच के समझ के अपने व्यूज़ को डालना पड़ेगा। क्लियर है ये बात। तो यहाँ पर पॉइंट वाइज अप्रोच जो है आंसर में काम में आ सकता है। शुरू में एक बढ़िया सा इंट्रोडक्शन लिखते हुए बॉडी में क्या करिए, पॉइंट वाइज अप्रोच रखिए और उसके बाद एक लास्ट में कंक्लूजन भी दे सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, बस्तर का जो विद्रोह है इसके बारे में आप क्या जानते हैं। तो नाइनटीन जीरो टेन, उन्नीस सौ दस का ये जो भूमकाल विद्रोह था इसके बारे में आपको बताना है। वर्ड लिमिट अच्छा खासा है आपके पास 175, तो क्या करिए इसको पॉइंट वाइज तोड़ दीजिए कि भाई ये कब हुआ, कहाँ हुआ, कौन नेतृत्व करता थे, ये तो ठीक है, क्या कारण थे, क्या घटनाक्रम हुआ, क्या परिणाम निकला। तो पॉइंट वाइज अप्रोच भी हो जाएगा और देखने में भी आंसर क्या है, काफ़ी सुंदर लगने वाला है। क्लियर है। तो इस प्रकार से आई होप आपको एक इंसाइट मिल गया होगा कि आपको किस प्रकार से आंसर राइटिंग करनी है। इसके बाद भी अगर किसी प्रकार की कोई भी समस्या है तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर, फ्री होकर Competition Community के नंबर्स पे कॉल करके मुझसे बात करने को कह सकते हैं। मैं आपकी हेल्प करने को तैयार हूँ, जितना हो सकेगा मैं आपकी हेल्प करूँगा। चलिए, तो आई होप हिस्ट्री का जो सेक्शन था इसमें किस प्रकार से आंसर राइटिंग करनी है, कैसा अप्रोच रखना है, इसको आप लोग प्रॉपर्ली समझ गए हैं। मेरे अगले वीडियो के साथ मुलाकात होगी जिसमें छत्तीसगढ़ के आगे के जो सेक्शन है उसमें भी आंसर राइटिंग के बारे में मैं आपको बताऊंगा। चलिए, तो आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.